Bihar में पांच विधानसभा सीटें और एक लोकसभा सीट पर आज उपचुनाव है, यानी कि आज voting चल रही है। इसी बीच में Mahagathbandhan के बीच की जो आंतरिक कलह है वो सामने आ गई है। दरअसल Raghuvansh प्रसाद ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी और जीतन राम मांझी की पार्टी हम के ऊपर निशाना साधा था। उन्होंने कहा था कि इन लोगों की वजह से Mahagathbandhan इस पूरे चुनाव को बहुत एकजुटता के साथ नहीं लड़ पाए। इन तमाम चीजों के बाद में मुकेश सहनी का बयान सामने आया है। मुकेश सहनी ने Raghuvansh प्रसाद पर बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि Raghuvansh जी अगर Mahagathbandhan की एकजुटता के लिए काम करें तो बेहतर होगा, इस तरीके से बयानबाजी करके Mahagathbandhan को कमजोर करने की कोशिश ना करें। सुनिए मुकेश सहनी ने क्या कुछ कहा है।
तो हंसी आ रही है कि Raghuvansh प्रसाद जी इतने बड़े सीनियर नेता है और गलत तरीके का अफवाह उड़ा रहे हैं। इतना ही मुकेश सहनी और या जीतन राम मांझी जी का फिक्र है तो छोटा छोटा पार्टी बोल बोल के क्यों ऐसे कर रहे हैं? तो आज पता चल रहा है ना कि मुकेश सहनी या मांझी जी मैदान में है तो आपके पता चल रहा है। तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में इस चीज से सचेत रहिए Raghuvansh प्रसाद जी और झूठे अफवाह मत फैलाइए। आपको भी पता है कि simri bakhtiarpur पे आपकी कैंडिडेट तीसरे स्थान पे वहां पे जा रहा है, वहां पे वीआईपी पार्टी लीड कर रही है। तो निश्चित तौर पे आने वाले समय में आपको समझना पड़ेगा और ये ताकत निषाद वीआईपी पार्टी का चौबीस तारीख को आपको दिख जाएगा।
आपको बताएं कि Bihar में एक तरफ जहां एनडीए गठबंधन पूरी तरीके से इंटैक्ट है, बीजेपी, जेडीयू और एलजेपी एक साथ चुनाव लड़ रही है, तमाम मंचों पर एक साथ नजर आई। वहीं Mahagathbandhan में कांग्रेस अलग है तो आरजेडी अपने लिए खुद से अलग प्रचार करती हुई नजर आई। सबसे महत्वपूर्ण ये रहा कि जीतन राम मांझी की पार्टी यानी कि हमने और मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी ने अपने अपने उम्मीदवार उतारे और उसकी वजह से क्या हुआ कि जो Mahagathbandhan है वो अपनी एकजुटता बनाए नहीं रख पाया। हालांकि तमाम नेता ये कहते नजर आ रहे हैं कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ये उपचुनाव है। लेकिन आपको बताएं कि Bihar में हो रहे पांच विधानसभा सीटों पर उपचुनाव और samastipur लोकसभा सीट पर उपचुनाव कहीं ना कहीं Bihar विधानसभा चुनाव 2020 का सेमीफाइनल माना जा रहा है। कहा जा रहा है कि इससे यह पता चलेगा कि क्या नरेंद्र मोदी का, का जो जादू चला था लोकसभा चुनाव में, जिसमें 40 में से उनचालीस सीटें एनडीए खाते में आई थी और सिर्फ एक सीट Mahagathbandhan में कांग्रेस जीत पाई थी। इन तमाम चीजों के बाद में अब जो है, क्योंकि जिस तरीके से नतीजे आएंगे वो आने वाले वक्त में Bihar की सियासत को में जो है वो को आगे बढ़ाएंगे। सबसे बड़ी बात ये कि Bihar की अगर बात करें तो Bihar में Mahagathbandhan कम से कम उपचुनाव में जो है वो एकजुट अपने आप को नहीं रख पाया है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए news4nation। नमस्कार।